खाने के साथ बस एक कटोरी अगर आप इस सलाद को खाते हैं दोस्तों तो पेट से संबंधित तमाम बीमारियां दूर हो जाती हैं। कब्ज की शिकायत हो या फिर बहुत ज़्यादा गैस एसिडिटी की समस्या आपको बनती है तो आपको ये सलाद ज़रूर खाना चाहिए। जब भी आप खाना खाते हैं, खाना खाने के आधे घंटे पहले आप इस तरह से एक कटोरी सलाद बना के अगर आप खाएंगे, आप देखेंगे पेट की जो बीमारियां होती हैं उससे आप कोसों दूर रहेंगे और कभी भी आपको गैस, एसिडिटी, कब्ज ऐसी समस्या कभी भी नहीं होगी। अगर आपको भूख ना लगने की समस्या, अपच की समस्या या वज़न बहुत बढ़ा हुआ है, वज़न भी घटाना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ज़बरदस्त तरीका है इस सलाद को बना के खाने का। इस सलाद बहुत ही स्पेशल है, किस तरह से बनाया गया है आपको वीडियो में बताया जाएगा, इसके फ़ायदे भी बताएंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखिए जिससे आपको समझ में आ जाए कि इसे कैसे बनाना है, इसका हम सेवन किस तरह से कर सकते हैं, इसमें ऐसा क्या पाया जाता है जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दोस्तों एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों के साथ भी शेयर किया करिए और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके ऑल ऑप्शन पे ज़रूर क्लिक करें जिससे आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऐसे बहुत सारे हेल्दी रेसिपीज़ और रेमेडीज़ हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करिएगा, आपको मिल जाएंगे। तो चलिए बताती हूँ ये किस चीज़ से सलाद बना हुआ है, इस सलाद का हम किस तरह से सेवन कर सकते हैं। देखिए ये जो इसमें बने हैं ये स्प्राउट्स हैं। स्प्राउट्स को भी कैसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी कि किस तरह से आप स्प्राउट बनाइए कि बहुत ही हेल्दी हो जाए और आसानी से आप बना के तैयार कर सकते हैं। दोस्तों ये सलाद आपके लिए पेट के लिए फ़ायदेमंद है, साथ साथ जो Piles के पेशेंट होते हैं, फिशर है, फेस्टुला है या फिर गैस एसिडिटी की समस्या रहती है, आपको कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, हार्ट की प्रॉब्लम है और जॉइंट्स के पेन है तो उसमें भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये देखिए जो दाल हम यूज़ कर रहे हैं इसे हम कहते हैं मूंग दाल। हरी मूंग दाल जो होती है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हेल्थ के हिसाब से। जब भी आप इसका स्प्राउट बनाएं तो सबसे पहले दालों को इस तरह से बीन लेना चाहिए, क्योंकि इसमें कई सारे ऐसे एक्स्ट्रा चीज़ होते हैं जिन्हें हमें छांटना बीनना बहुत ज़रूरी होता है। तो देखिए इसे फटाफट इसी तरह से बीन लेते हैं और दो मुट्ठी दाल आपको एक दिन में इसका सेवन करना चाहिए। इसकी जो मात्रा होती है वो आपको ध्यान में देना चाहिए, क्योंकि इसकी ज़्यादा मात्रा में अगर आप सेवन करेंगे तो आपको इससे प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो इसलिए आपको दो मुट्ठी दाल एक दिन में सेवन करना है। दोस्तों ये जो दाल है इसको हम स्प्राउट्स बनाएंगे और जो अंकुर स्प्राउट्स में जो होता है अंकुरित दाल, यानी दाल को जब हम अंकुरित कर लेते हैं तो ये और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हरी मूंग दाल में प्रोटीन बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें फाइबर होता है, मैग्नीशियम होता है, मैग्नीज होता है, phosphorus, potassium, zinc, iron, copper और विटामिन ए, विटामिन बी का रिच सोर्स होता है। इसमें विटामिन ई भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसलिए इसमें ऐसी प्रचुर मात्रा में हमारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो देखिए इसको हम सबसे पहले धुल लेते हैं। धुलने पे आप देख रहे हैं इसमें किस तरह से इसके वेस्टेज निकलते हैं, तो इसको धुलिए, उसके बाद इसमें पानी डाल के इसको रात भर के लिए सोख करा के रख दीजिए। सबसे पहले हमें इस मूंग दाल को फुलाना है। जब मूंग दाल फूल जाता है उसके बाद हम इसका स्प्राउट्स बना के तैयार करेंगे। तो ये देखिए मूंग दाल फूल गया है, ओवरनाइट के लिए हमने इसको रख दिया था। तो देखिए अच्छे से फूल गया है, दो मुट्ठी मूंग दाल है। एक एक आदमी के लिए इस तरह से दो मुट्ठी मूंग दाल आपको इसका सेवन करना चाहिए। तो फूल गया। अब हम इसका स्प्राउट कैसे बनाएंगे, देखिए सबसे पहले क्या करते हैं, ये जो दोस्तों पानी है ना भीगे हुए मूंग दाल के, ये पानी बहुत ही गजब के फ़ायदा करता है। अगर आपके चेहरे में किसी भी तरह के पिंपल हैं, झाइयाँ हैं, स्पॉट्स हैं, कहीं भी स्किन से संबंधित बीमारी इस पानी से अगर आप वहाँ पे वॉश करते हैं तो स्किन से संबंधित जो बीमारी होती है, रैशेज़, खुजली, ऐसी समस्या को भी दूर कर देता है। यहाँ तक कि बालों के झड़ने की समस्या है तो आप बाल धुलने से पहले आधे घंटे पहले पानी को बालों में अच्छे से लगा लीजिए रूट में, उसके बाद शैम्पू करिए, बाल झड़ने की समस्या भी दूर हो जाती है। तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यहाँ तक कि ये पानी कब्ज की समस्या को पूरी तरह दूर करता है। इसको इसको आप खाली पेट अगर आप पीते हैं तो आपकी कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी दूर हो जाती है और इसमें बहुत सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी हमें उसके पोषक तत्व तो अच्छे से मिलते हैं। तो ये देखिए इसको सबसे पहले क्या करते हैं, कपड़े में हमने जो छान दिया है इसको इसी तरह से आप कहीं पे भी हैंग करके रख दीजिए। हैंग कर देंगे तो ये बहुत आसानी से निकल जाता है। और दूसरा तरीका जो शॉर्टकट जो बहुत जल्दी से अंकुरित कर सकते हैं, स्प्राउट्स बना सकते हैं, इसको इस तरह से पोटली बना लीजिए और किसी भी गर्म पॉट में इसको इसको रखिए और गर्म प्लेस पे इसको रख दीजिए तो एक ही दिन में सारे इसके स्प्राउट्स बहुत अच्छे से निकल के तैयार हो जाते हैं। तो देखिए इसको रख के इसको आप या तो अवन है ऑफ कर देते हैं तो रात में इसको गर्म में उस वहाँ पे रख दीजिए तो ये बहुत बढ़िया से देखिए हो जाता है। फिर कोई आटे की, चावल की जो आपके जिसमें रखते हैं उसके ऊपर से इस तरह किसी बॉक्स में इसको पैक करके रख दीजिए तो इस तरह से स्प्राउट्स बन के तैयार हो जाते हैं। तो एक ही दिन में इस तरह से आप स्प्राउट्स बना सकते हैं या फिर कहीं अगर हैंग कर दिया है तो ये दो दिन के अंदर बन के तैयार हो जाता है। विंटर का सीज़न है तो ख़राब भी नहीं होता और गर्मियों के सीज़न में तो बहुत ही आसानी से एक ही दिन में ये बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए इस तरह से स्प्राउट्स बनाइए। ये जो अंकुरित मूंग दाल है इसको खाने से पेट की जो हमने बताई है ना बीमारियां बहुत जल्दी दूर हो जाती हैं। कब्ज की समस्या है तो सुबह के टाइम पे इसी तरह से भिगा के दो मुट्ठी मूंग दाल अगर आप खाते हैं तो आपको कब्ज कभी भी नहीं बनेगी, कॉन्स्टिपेशन से आप दूर रहेंगे। यहाँ तक कि एसिड रिफ्लेक्शन का जो काम करता है, पेट में अगर आपको गैस बहुत ज़्यादा बनती है, कुछ भी खाते हैं तो लगता है गैस ऊपर की तरह आ रही है, तो इस तरह से मूंग की दाल को भिगा के सुबह सुबह आप इस तरह से खाया करिए ब्रेकफास्ट में, आपको गैस बनने की समस्या कभी भी नहीं होगी और जो कुछ खाएंगे बहुत ही आसानी से पचेगा। दोस्तों ये गैस के लिए बहुत ही बढ़िया सी चीज़ होती है। जो अल्सर के पेशेंट होते हैं उनको भी ये मूंग दाल को बहुत अच्छे से चबा चबा के इसको खाना चाहिए। इससे उनको गैस, एसिडिटी, जो रिफ्लेक्शन गैस बनने की वजह से पेट में दर्द होता है उसकी समस्या से भी आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो इसको पेट के से संबंधित कोई भी बीमारी आप उसमें इसको यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद है। देखिए बन गया स्प्राउट्स। तो अब देखिए हम कैसे इस तरह से इसको ब्रेकफास्ट के रूप में बना सकते हैं। जब भी आप खाना खाते हैं या तो इसे ब्रेकफास्ट में खाइए, खाना खाने के आधे घंटे पहले इसी तरह से एक कटोरी आप इसको बना के सलाद को खाया करिए। आप देखेंगे दोस्तों बहुत ही आपको फ़ायदा करेगा। सिर्फ सात दिन ही करेंगे, आपको सात दिन में इसका रिजल्ट देखने लगेगा कि आपके पेट की कितनी सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी।
इसमें देखिए स्वाद के लिए हम किस तरह से इसको बना रहे हैं, बहुत ही टेस्टी वे में बनता है, इसको हर कोई खाना बहुत पसंद करेगा। तो देखिए ये अगर आपको कच्चा, जैसे कभी कुछ लोग होते हैं जो कच्चा खाने में उन्हें नहीं सूट करता है, तो आप इसको उबाल भी सकते हैं, हल्का सा बॉयल कर लीजिए या फिर कढ़ाई में डाल के हल्का सा इसको भून लीजिए, उसके बाद आप खाइए। या फिर कच्चा तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे देखिए कुछ सब्जियाँ लिए हैं जो बहुत सस्ती हैं और मार्केट में बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाती हैं, आप इनके साथ खाइए। इसमें फाइबर भी बहुत अच्छी मात्रा में मिलता है, जिससे हमारा ये सैलड जो है और भी ज़्यादा इफेक्टिव बन जाता है। तो यहाँ पे हम लिए कुछ टमाटर है, कुछ गाजर ले लिए, उसको पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है और टमाटर को भी देखिए छोटे छोटे इस तरह से चॉप कर लिया है और थोड़ा सा KBj लिया है, पत्ता गोभी। ये सारी चीज़ बहुत ही हेल्दी है। अगर आपको और भी जो भी वेजिटेबल पसंद है आप चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं। देखिए इस तरह से स्लाइसेस पतला पतला कर दिया, जिससे खाने में भी ये बहुत अच्छे से क्रंची हो जाते हैं और खाने में टेस्टी लगते हैं, स्वाद को भी बढ़ाते हैं और हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए सारी सब्जियों को हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं और नींबू इसमें ऊपर से ये स्प्रेड कर दीजिए। इसमें आप नमक में प्लेन सॉल्ट नहीं डालेंगे, काला नमक या फिर सेंधा नमक आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अभी देखिए एक चीज़ इसमें और डालेंगे जो आपकी कब्ज़ की समस्या के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और पेट की कोई भी बीमारी, यहाँ तक कि अल्सर के जो पेशेंट होते हैं वो भी इस तरह से आप इस स्प्राउट्स को बना के खाइए। लेकिन इसमें है कि अल्सर के जो पेशेंट होते हैं उन्हें चबा चबा के बहुत अच्छे से खाना चाहिए। इसमें देखिए बहुत थोड़ा सा नींबू डाल दीजिए स्वाद के अनुसार, जिससे यह थोड़ा और टेस्टी हो जाए। तो ये ब्रेकफास्ट में अगर आप करते हैं तो आपको और भी बढ़िया लगेगा, या खाने के पहले खाते हैं तब भी इसी तरह से टेस्टी वे में आप बना के खाइए दोस्तों, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाएगा आपका ये सलाद। तो देखिए यहाँ पे हमने नींबू डाल दिया। अब यहाँ पे थोड़ा सा स्वाद के लिए थोड़ा सा नमक यहाँ पे ऐड करने जा रहे हैं। तो सेंधा नमक इस तरह से है, देखिए डालिए। और रेड सॉल्ट अगर अल्सर के पेशेंट है तो आप इसमें रेड सॉल्ट बहुत थोड़ा सा डालेंगे, नमक आपको नहीं डालना है। और जो पेशेंट है इसे डालिए। दोस्तों अगर कोलेस्ट्रॉल आपके शरीर में बढ़ा हुआ है तो कोलेस्ट्रॉल को ये बैलेंस करके रखता है, गुड कोलेस्ट्रॉल को ये बढ़ाता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को घटाता है। इसके अलावा दोस्तों अब वात प्रवृत्ति के हैं, अगर आपका वात दोष बढ़ गया है दोस्तों तो ये बहुत ज़बरदस्त तरीका है। इस तरह से अंकुरित किए हुए दाल को अगर आप इस तरह से स्प्राउट्स बना के और इस तरह सैलेड खाते हैं तो ये जो वात प्रवृत्ति बिगड़ जाती है उसको ये सही कर देता है और आपकी वात प्रवृत्ति को कंट्रोल में करके आपके आपके जो वात प्रवृत्ति से बढ़ी हुई बीमारियां होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अलावा कफ प्रवृत्ति जो होती है वो भी अगर डिस्टर्ब हो जाती है, उससे जो बीमारियां होती हैं उसमें भी आप इस तरह से सलाद को बना के खाते हैं अंकुरित दाल से, तो आपकी वो प्रवृत्ति को बैलेंस कर देता है, आपकी उससे संबंधित जो बीमारियां उनको भी ये ठीक कर देता है। ये तीनों दोष जो होते हैं वात, कफ और पित्त, तीनों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। आप इसे चाहे मूंग दाल को जो अंकुरित करके खा रहे हैं सैलेड के रूप में खा सकते हैं, आप इसका सूप भी बना के पी सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मूंग दाल का सूप कैसे बनता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, हम आपके लिए बना के लेके आएंगे। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है मूंग दाल का सूप, उसको पीने से पेट की कई सारी बीमारियाँ दूर होती है, साथ साथ वात, पित्त और कफ ये जो दोष डिस्टर्ब होते हैं वो भी उससे बैलेंस हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप भीगे हुए किशमिश ज़रूर डालिए अगर आप पेट से संबंधित बीमारी किसी भी तरह की है तो भीगे हुए किशमिश आपको ज़रूर खाना चाहिए, ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक होता है। साथ साथ कब्ज की समस्या को कभी बनने ही नहीं देता, गैस, एसिडिटी इन समस्याओं से भी दूर करता है। तो देखिए यहाँ पे किशमिश ज़रूर डालिएगा, इसलिए मैं इसमें मैं आपको बता रही हूँ, इसे बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है इस तरह से। और इस स्प्राउट्स के साथ इस तरह से इस वेजिटेबल को डालिए, इस किशमिश को डालिए और अच्छे से मिक्स करिए। स्वाद के अनुसार जैसे हमने बताया आप कुछ भी इसमें ऐड कर सकते हैं जो भी आपको पसंद है। अगर आप मिर्ची वगैरह भी खाते हैं तो इसमें छोटा छोटा चॉप करके डाल सकते हैं। तो ये बिल्कुल हेल्दी वे में बना हुआ है। इस तरह से आप चाहें तो थोड़ा सा मेथी दाना को भिगा के उसको भी इसमें आधा चम्मच के करीब डाल दीजिए तो ये और भी हेल्दी हो जाएगा। ये जोड़ों के दर्द में, गठिया के रोग में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है। तो जो गाउट से परेशान है वो मूंग दाल को बहुत ज़्यादा सेवन नहीं करेंगे, सिर्फ थोड़ा सा मूंग दाल इसमें डाल के इस तरह सैलड बना के इसको खाएं। ये जो होता है आपकी जो जैसे मैं बताया तीनों प्रवृत्ति के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। वात प्रवृत्ति जब डिस्टर्ब हो जाती है तो जोड़ों में दर्द, कहीं कहीं शरीर में भी दर्द होता है, तो आप इस तरह से अंकुरित दाल को अगर आप खाएंगे तो आपकी ये जो वात प्रवृत्ति की वजह से शरीर में जो दर्द बनी रहती है उसमें भी आपको आराम मिलेगा। साथ साथ आपके शरीर के लिए, आपके हार्ट के लिए, आपके ये जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा होता है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये देखिए सारी चीज़ों को मिक्स कर दिए, बन गया ना बहुत ही टेस्टी सा और हेल्दी सा आपका ये सैलड। इस तरह से खाना खाने के आधे घंटे पहले आप इसको इस तरह दो एक कटोरी बनाइए और इसको खाइए। आप उसके बाद आधे घंटे के बाद खाना खाइए। इस तरह से अगर आप सात दिन लगातार करेंगे दोस्तों तो खुद ही आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि सात दिन के बाद आपके पेट की कितनी सारी बीमारियां दूर हो गई। और इसे रेगुलर अपने डाइट में ज़रूर शामिल करिए। अगर आपको इससे फ़ायदा मिलता है तो इसे हमेशा खाइए। अगर एक टाइम पे खाना खाने के पहले खाते हैं तो इसकी कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बस जो बताया गया दो मुट्ठी दाल एक दिन से एक दिन में आप करेंगे, दो मुट्ठी दाल से ज़्यादा आप एक दिन में इसका सेवन ना करें। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। किसी नई टॉपिक अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, हम आपके लिए बना के लेके आएंगे। ऐसे हेल्दी रेसिपीज़ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे तो उसे ज़रूर चेक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, take care.